खबर कोटा जिले से है जहां कोचिंग स्टुडेंट्स के सुसाइट के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे। बीते दिन फिर एक कोचिंग स्टुडेंट ने सुसाइट का लिया। बतादे की शहर के कुनहाडी लाके के लैंडमार्क सिटी में कोचिंग छातर सुमित ने सुसाइट का लिया था जिसकी मौत के बाद उसके परिजन सोमवार को कोटा पहुंचे और उन्होंने मृतक शिवम का शब देखने के बाद हत्या की आशंका जाहिर की है। वैचातर के चाचा सुरेद्र कुमार ने बताया कि सुमित का शब देखकर लगता है कि वह आत्महत्या नहीं है। उसकी हत्या की गई है। इसके अलावा मृतक के सभी परिजनों ने परिजनों ने रिपोर्ट डर्ज करवा कर SIT जांच की मांग भी की है। खोटा से तेजपाल बग्डा किरपोर्ट। चाहते हैं परशाजन से के SIT गठीट करें जाए इसके लिए और बोर्ड से पोर्ट मार्टम हो। इसको चाहर पास जिन पहले बात की थी बिल्कुल कुछ था, कोई प्रेशन नी था। हर बार में उसको यह करता था, कोई टेंशन नी था, कोई टेंशन नी था, कोई टेंशन था, हर बार यह करता है। मैं उनके स्टाफ से बात हुई, सुभर भी बात हुई, ठीक ठाग था, दो परको बात हुई, ठीक ठाग था, तो उसके बाद कैसे किस टेंशन हुआ अच्छा, ना तो उस टेंशन पे यह टाइम सेट किया गया इनके, नो बजे का बता रहे हाँ बार में, और नो बजे से पर ले जब वो ठीक ठाग बता रहा था, इसका मतलब कोई बात चुपाई हुई है, चुपी हुई है, इड़न है, और मेरे को नहीं लगता कि वो सिसाइड केस है, जैसे मुझे तो सुचना 935 पे मिली कि एक बच्चे इस तरह से पंखे पे आसी लगा कर सुसाइड कर लिया है, वो कोचिंगे रहे हैं, तुरंद पुलिस मोके पर गई, बच्चे को उतार की मोर्चरी में शिप्ट कराया, परीजनों को खबर करी, अभी सुबह परीजन भी सारे आचुके में, मेडिगल बोर्ट से पोस्ट माड़म करवा रहे हैं, तो सुमित पांचाल नाम का बालक कोचिंग के दिया था, इस बार पहली बार ये कोचिंग कर रहा था, साल बर से कोटा रह रहा था,